डियर स्टूडेंट्स डियर स्टूडेंट्स आप देख रहे हैं physics class tenth lecture seven perfect study sixty eight channel के माध्यम से, जिसमें आप पढ़ेंगे गोलीय दर्पण द्वारा किरण आरेख खींचने के नियम। तो गोलीय दर्पण द्वारा किरण किसी वस्तु के प्रतिबिंब का निर्धारण करने के लिए निम्नलिखित नियम है। पहला नियम, जिसका किरण आरेख आपको दिखाया गया है उत्तल और अवतल दर्पण के लिए। अवतल दर्पण, उत्तल दर्पण के लिए इसमें आपतित किरण, परावर्तित किरण, आपतित किरण, परावर्तित किरण पीछे बढ़ाने पर एफ से का जा रही है, यहाँ वास्तव में एफ से होकर जा रही है। तो पहला नियम है, गोलीय दर्पण की मुख्य अक्ष के समांतर आपतित प्रकाश की किरणें दर्पण से परावर्तन के पश्चात मुख्य फोकस में से होकर जाती हैं, वास्तविक रूप से अवतल दर्पण में, या मुख्य फोकस से आती हुई प्रतीत होती हैं उत्तल दर्पण में, यहाँ आभासी है। दूसरा नियम, इसका भी चित्र प्रदर्शित है अवतल दर्पण और उत्तल दर्पण के लिए। नियम है, मुख्य फोकस से होकर जाने वाली अवतल दर्पण में अथवा की ओर जाती हुई प्रतीत होने वाली प्रकाश किरण दर्पण से परावर्तन के पश्चात मुख्य अक्ष के समांतर हो जाती है। इसके बाद तीसरा नियम है, तीसरे नियम का भी चित्र प्रदर्शित है। ये उत्तल दर्पण है, चित्र यहाँ प्रदर्शित है। तो यहाँ आपका है वक्रता केंद्र में को होकर जाने वाली अवतल दर्पण में अथवा की ओर जाती हुई प्रतीत होने वाली उत्तल दर्पण में प्रकाश किरण परावर्तन के पश्चात पुनः अपने मार्ग से ही वापस लौट जाती है। चौथा नियम, किसी गोलीय दर्पण के ध्रुव पी की ओर मुख्य अक्ष से तिर्यक दिशा में आपतित प्रकाश किरण तिर्यक दिशा में ही परावर्तित होती है, अर्थात आपतित किरण तथा परावर्तित किरण मुख्य अक्ष से समान कोण बनाती हैं। इसका मतलब है कि कोण आई बराबर कोण आर. आज की वीडियो क्लास में सिर्फ इतना ही। Thank you, take care, good bye.